हेलो स्टूडेंट्स, आज हम सेकंड क्लास की English Reader का चैप्टर नंबर वन स्टार्ट कर रहे हैं। चैप्टर का नेम है rescue of a tiny friend. एक छोटे से फ्रेंड का रेस्क्यू मिशन। रेस्क्यू मतलब उसको मुसीबत से बचाना। किसी तरह की अगर कोई परेशानी में है अगर कोई छोटा सा फ्रेंड, तो उसको बचाने के बारे में एक स्टोरी है, rescue of a tiny friend. तो सबसे पहले इसमें कुछ एक्टिविटी दे रखी है, फिर स्टोरी टाइम है। तो पहले इस एक्टिविटी को देख लेते हैं। एक्टिविटी है जिसमें ट्रू और फॉल्स आपको पुट करना है। तो फर्स्ट सेंटेंस है we must help our friends. हमें हमारे फ्रेंड्स की हेल्प करनी चाहिए। तो सही है, सही बात है, हमें अपनी फ्रेंड्स की हेल्प करनी चाहिए, तो ट्रू आ जाएगा। दूसरा है we should fight with our friends. हमें अपने फ्रेंड्स के साथ फाइटिंग करना चाहिए, लड़ाई करनी चाहिए। नहीं, बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, तो फॉल्स आ जाएगा। We should not talk politely. हमें पोलाइटली बात नहीं करना चाहिए। नो, ये भी रॉन्ग है, हमें तो पोलाइटली बात करना चाहिए सभी लोगों से, है ना। तो कभी ट्रू और फॉल्स अगर हमें पुट करने हो तो ऐसे सही वाले सेंटेंस के आगे हम ट्रू पुट करेंगे और रॉन्ग वाले सेंटेंस के आगे हम फॉल्स पुट कर देंगे। ठीक है, <clears throat> अभी स्टोरी स्टार्ट करते हैं, स्टोरी टाइम। तो देखो, इस स्टोरी में एक बॉय है, ये विंडो की तरफ देख रहा है। विंडो की तरफ इन्हें एक ब्यूटीफुल सा बर्ड दिखाई दे रहा है। इनकी ये साउंड को, चर्पिंग को ये सुन रहा है। चलो स्टार्ट करते हैं story. It was a beautiful sunny day. एक ब्यूटीफुल सनी डे था, मतलब सनी डे का मतलब जब अच्छी सी धूप निकली हुई हो, ऐसा दिन है। John was enjoying lying on his bed and looking at the window. John नाम का एक लड़का है, वो एंजॉय कर रहा था, लेटा हुआ बेड पे लेटा हुआ एंजॉय कर रहा था और विंडो की तरफ देख रहा था। ये उसकी विंडो है और बेड पे लेटा लेटा इसकी तरफ देख रहा है। He was patiently listening to the chirping of birds. वो बहुत पेशेंसली, बहुत शांति से, धीरे धीरे से चुपचाप जो बर्ड्स की चर्पिंग है ना, बर्ड्स की चहचहाने की, पक्षियों की चहचहाने की आवाज़ जो होती है, उन्हें बहुत शांति से केयरफुली सुन रहा था और विंडो की तरफ देख रहा था। उसे ब्यूटीफुल कलरफुल बर्ड्स बाहर दिखाई भी दे रहे थे। तो देखते हैं, suddenly a tiny and colourful bird caught his sight. अचानक से एक जो छोटा सा, टाइनी का मतलब होता है छोटा सा, एंड कलरफुल बर्ड, और कलरफुल बर्ड उस पर उसकी नज़र पड़ी। कॉट his site का मतलब हो गया कि उसने उसको देखा। एकदम से किसको देखा उसने? एक छोटे से बर्ड पर जो कि कलरफुल भी था। ठीक है, उन्हें देख, उसे उस बर्ड को देखकर वो बहुत खुश भी हुआ। ठीक है, देखते हैं, what a beautiful bird thought John. John ने सोचा अरे वाह यार, कितना सुंदर पक्षी है। What a beautiful bird, कितना सुंदर पक्षी है। थॉट जॉन, जॉन ने ऐसा सोचा। ठीक है, ही नोटिस, थोड़ी देर बाद उसने एक और चीज़ नोटिस की, that the bird suddenly got frightened. थोड़ी देर बाद उसने ये नोटिस किया कि बर्ड अचानक से डरने लगा है, किसी न किसी चीज़ ने उसे डरा दिया है। एकदम से उसने कुछ ऐसा देखा उस बर्ड ने जिससे वो डर गया। ठीक है, क्या उसने देखा वो देखते हैं। तो फटाफट से लड़का लेटा हुआ जो था ना, वो उठ के विंडो की तरफ गया और देखा कि ऐसा क्या हो गया जिससे बर्ड डरने लगा है। तो ही jumped off his bed, यानी कि वो फटाफट अपने बेड से कूदा, यानी कि उतरा, and ran to the window. वो लड़का विंडो की तरफ गया ये देखने के लिए कि ऐसा क्या हो गया कि वो जो छोटा सा टाइनी सा लिटिल सा कलरफुल सा बर्ड था ना, वो डर क्यों गया। ठीक है, out in the meadow he found a big grey wolf with hungry eyes. Meadow किसको बोलते हैं? घास का जो मैदान होता है ना, उसको अपन, अ, मेडो बोलते हैं। तो उस आउट ऑफ मेडो, मेडो में उसने देखा एक बहुत बड़ा ग्रे कलर का वोल्फ था विद हंग्री आई, जिसे ऐसा लग रहा था कि भूख लगी है और वो किसी न किसी को खा जाना चाहता है। तो इसी को देखकर वो जो लिटिल टाइनी बर्ड था ना, वो डर गया था कि कहीं ये वोल्फ मुझे खा ना जाए। ठीक है, तो उस वॉल्फ को उस लड़के ने देख लिया। जॉन नाम का जो बॉय था जो कि बाहर साइट सीइंग कर रहा था, उसने देखा कि ग्रे कलर का वॉल्फ है जो भूखा लग रहा है और वो खा लेना चाहता है शायद उस बर्ड को। तभी जॉन ने सोचा, क्या सोचा? I must help the little bird, मुझे इस छोटे से बर्ड की हेल्प करनी चाहिए। Exclaimed John to himself. John ने खुद से कहा, अपने आप से कहा कि यार मुझे इस छोटे से बर्ड को हेल्प करना चाहिए, नहीं तो ये जो ग्रे कलर का वोल्फ है इसको परेशान करेगा और खा भी सकता है। ठीक है, तो इसके लिए उसने चारों तरफ देखा। ही लुक्ड अराउंड, यानी कि उसने चारों तरफ देखा। And saw a branch touching his fence, चारों तरफ देखा तो उसको पता लगा कि उस पेड़ की जिस पर, उस ट्री की जिस पर वो टाइनी सा बर्ड बैठा हुआ है, उसकी एक ब्रांच उसके घर की दीवार से, चार दीवारी से, फेंस से टच हो रही है। He thought for some time, उसने थोड़ी देर तक सोचा, एंड मेड अ प्लान, और एक प्लान बनाया, स्कीम बनाई, एक आइडिया उसके माइंड में आया। क्या? ही गॉट अ रोप, वो एक रस्सी लाया, and made a noose of it, है ना, रस्सी लाया और फिर उसका फंदा बना दिया ऐसे, है ना, ताकि उसको कहीं पे फंसाया जा सके। He made a noose of it. He then carried the rope and climbed on the branch. फिर वो उस रस्सी को पकड़ के उस ब्रांच तक चला गया जहाँ पे वो बर्ड बैठा हुआ था। बर्ड के पास पहुँच गया रस्सी को उस ब्रांच के सहारे लगा के, और धीरे धीरे करते हुए वो उस टाइनी लिटिल बर्ड के पास पहुँच गया।
Climbed on the branch. फिर वहाँ जाकर उसने बर्ड से क्या कहा? Don't worry, चिंता मत करो, don't be frightened, डरो मत, I will help you. John ने कहा किससे? उस टाइनी लिटिल ब्यूटीफुल बर्ड से कि I will help you, मैं आपकी हेल्प करूँगा। Just go and flying around the wolf, बस इतना करो कि आप जाओ और उस वॉल्फ के चारों तरफ चक्कर घूमो, उड़ो, है ना। थोड़ा सा दूर उड़ना, ऐसा नहीं कि उसी के पास चले जाओ तो वो आपको खा ही जाए, बस उसे वॉल्फ को ऐसा लगना चाहिए कि वो आपको खा सके और उसके चारों तरफ आप घूमते रहो, थोड़ा उसकी पकड़ से दूर। शाउटेड जॉन, जॉन चिल्लाया कि just go and fly around the wolf, ठीक है, जाओ और उनकी तरफ घूमो। The alarmed bird looked at John with pleading eyes. जो एकदम से वो जो बर्ड था ना वो अलार्म्ड हो गया, उसने सोचा अरे ये क्या हुआ ऐसा, है ना। अलार्म्ड बर्ड, जो एकदम से अलार्म्ड बर्ड था उसने जॉन की तरफ देखा विद प्लीडिंग आईज, रिक्वेस्ट करने वाली आईज से देखा। What are you saying, आप क्या कह रहे हो। The wolf would eat me up, wolf मुझे खा ही जाएगा। क्राइड the scared bird, उस डरे हुए बर्ड ने रोते हुए ये कहा कि आप मुझसे ऐसा क्या कह रहे हो, क्या करने को लिए कह रहे हो, अगर मैं उसके आसपास फ्लाई करूँगा तो वॉल्फ तो मुझे खा ही जाएगा। जॉन रिप्लाइड, जॉन ने रिप्लाई किया, ओ my dear friend, अरे मेरे अच्छे मित्र, no battle is won without courage. अगर आप साहस नहीं दिखाओगे, हिम्मत नहीं दिखाओगे तो कोई भी बैटल नहीं जीत सकते हो, कोई भी लड़ाई नहीं जीत सकते हो बिना हिम्मत दिखाए। नो बैटल, बैटल तो युद्ध लड़ाई होती ही है, वो नहीं जीत सकते हो विद आउट, बिना किसके, करेज के। करेज यानी हिम्मत, साहस, यानी अगर आपको कोई भी गेम जीतना है, कभी फर्स्ट आना है, सेकंड आना है, थर्ड आना है, यानी कि टॉप पोजीशंस पे आपको आना है, तो आपको कुछ ना कुछ करेज तो दिखाना ही पड़ेगा। No battle is won without courage. Trust yourself, अपने आप पर ट्रस्ट करो, अपने जो विंग्स हैं उस पर ट्रस्ट करो। ये देखो कि आप फ्लाई कर सकते हो। वोल्फ आपको खाने लगेगा तो थोड़ा आप ऊपर उड़ जाना, बस उसे थोड़ा सा परेशान करते रहना। The little bird learn its lesson and flew. Little bird समझ गया कि हाँ करेज जरूरी है और अगर करेज करेंगे तो बैटल हम जीत सकते हैं। तो उसने अपना लेसन सीखा और उड़ा, और किसके आसपास उड़ने लगा वो? उसी वॉल्फ के आसपास उड़ने लगा। अब वो उड़ते उड़ते क्या कर रहा था, वॉल्फ को कंफ्यूज कर रहा था, थोड़ा बार बार वो घूमते जा रहा था, वॉल्फ समझ नहीं पा रहा था कि इसको पकड़े कैसे। तो the bird confused the wolf, bird ने वॉल्फ को कंफ्यूज किया। मीन वाइल, मीन वाइल का मतलब क्या होता है, इसी बीच में जब वो कंफ्यूज कर रहा था उसी टाइम पे John climbed off the tree. जैसे क्लाइंब अप का मतलब होता है चढ़ना और क्लाइम्ड ऑफ का मतलब हो गया उतरना। John climbed off the tree and tied the noose to the wolf's tail. John पेड़ से नीचे उतर गया और जो वॉल्फ की पूंछ है उसमें रस्सी का नूज उसने बाँध दिया। Off the tree and tied the noose to the wolf's tail. उसके बाद उसने वो जो रोप है ना उसको खींचा। He then pulled the rope and tied it to the branch of the tree. उसको खींच के रस्सी को और ब्रांच से उसे लटका दिया। जो वॉल्फ है बेचारा उल्टा लटक गया, क्योंकि देखो पूंछ पे उसने नूज बाँध दिया और खींच के ऊपर कर दिया, तो जो वॉल्फ था वो उल्टा लटक गया। इससे जो बर्ड है वो बच गया। The savage wolf hung in the air. Savage यानी कि जो जंगली भेड़िया है, सेवेज यानी जंगली। The savage wolf hung in the air, वो एयर में हवा में लटक गया। The little bird smile and thank John for saving its life. जो लिटिल बर्ड था, छोटा सा पक्षी था, वो हंसा और उसने जॉन को उसकी लाइफ को बचाने के लिए thank you भी बोला। ठीक है, तो ये हमारी स्टोरी हो गई। अभी स्टोरी से रिलेटेड जो क्वेश्चंस है वो ट्राई कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन था the bird was, मतलब ट्रू एंड फॉल्स वाला सेगमेंट में है। <clears throat> क्वेश्चन है the bird was tiny and colourful. क्या बर्ड टाइनी छोटा और कलरफुल था? हाँ बिल्कुल था, तो ट्री ट्रू आ जाएगा, है ना। सेकंड है John did not want to help the bird. क्या जॉन बर्ड की हेल्प नहीं करना चाहता था? अरे करना चाहता था वो तो यार, तभी तो उसने सोचा कि क्या किया जाए। फिर उसने देखा कि एक फेंस पर एक ब्रांच आ रही है, फिर रोप को ढूंढ के लाया, फिर ब्रांच तक गया और आइडिया सोचा, है ना। तो बिल्कुल वो तो हेल्प करना चाहता था। तो ये जो स्टेटमेंट दिया हुआ है वो रॉन्ग है, तो फॉल्स आ जाएगा। अगला है the little bird flew and confuse the wolf. क्या ऐसा हुआ था क्या कि लिटिल बर्ड उड़ने लगा और वॉल्फ को कंफ्यूज किया? हाँ बिल्कुल हुआ था, तभी तो मौका पाकर उसकी टेल को बाँध दिया था ना जॉन ने और फिर उल्टा लटका दिया था पेड़ पे, तो हाँ हुआ था ऐसा। The little bird flew and confuse the wolf, yes true. Last है the bird was not thankful to its new friend. क्या बर्ड ने जॉन को thank you नहीं बोला? क्या वो उसके लिए थैंकफुल नहीं था? था, तो ये फॉल्स हो जाएगा। उसने तो बाकायदा thank you बोला था for saving his its life. ठीक है, तो इसका आंसर आ जाएगा ट्रू फॉल्स, ट्रू फॉल्स। ठीक है, सेकेंड पार्ट है answer the following questions. Question है what was John listening to while lying on his bed. जब जॉन अपने बेड पे लेटा हुआ था तो वो क्या सुन रहा था? तो उसका आ जाएगा चर्पिंग ऑफ बर्ड्स। क्या सुन रहा था? Chirping, he was listening to chirping of birds. He was listening to chirping of birds. तो ओनली आप इतना सा लिख सकते हो, क्योंकि अभी आप ओनली सेकंड क्लास में हो तो पूरा सेंटेंस अगर आप नहीं भी लिखोगे, इतना भी लिख दोगे चर्पिंग ऑफ बर्ड्स तो भी चल जाएगा। ठीक है, chirping of birds. What was he listening to, आप ये कह सकते हो he was listening to chirping of birds, या ओनली लिख दीजिए आप चर्पिंग ऑफ बर्ड्स, चलेगा। ठीक है, नेक्स्ट है what did John do with the rope. John ने रोप के साथ क्या किया? He made a noose, उसने रस्सी का फंदा बनाया। ठीक है, तो he made a noose and climbed up to tree, या आप ओनली इतना सा भी कह दो he made a नूस, उसने फंदा बनाया तो भी चल जाएगा, इतनी बड़ी बात नहीं है। ठीक है, सी पार्ट है what lesson did little bird learn about courage. छोटा जो पक्षी था लिटिल बर्ड, उसने करेज के बारे में क्या लेसन सीखा? तो सिंपल सी बात थी, no battle is won without courage, कि अगर कोई भी बैटल को जीतना है तो करेज तो दिखाना ही पड़ेगा। स्टेटमेंट क्या था? No battle is won without courage, कोई सी भी बैटल करेज के बिना नहीं जीती जा सकती है। तो उसको क्या लेसन मिला था? No battle is won without courage. ठीक है, फिर नेक्स्ट है <clears throat> what who was hanging in the air. Air में कौन लटक रहा था? तो वो जो सेवेज वॉल्फ था ना, जंगली भेड़िया, सेवेज वॉल्फ, ये इसका आंसर आ जाएगा। या फिर लिखना चाहें पूरा तो savage wolf was hanging in the air. ठीक है, और, अ, थोड़ा शॉर्ट में लिखना चाहें तो ओनली आंसर आप लिख सकते हैं सेवेज वॉल्फ। ठीक है, नेक्स्ट है why did the little bird thank John. Little bird ने जॉन की thank, John को thank you क्यों बोला? Because John saved his life, क्योंकि जॉन ने, because B E C A U S E, क्योंकि because John saved, saved यानी बचाई, क्या, his life या it's life भी बोल सकते हो क्योंकि बर्ड के लिए इट्स आ सकता है। Because John saved its life, ठीक है, क्योंकि जॉन ने उसकी लाइफ को बचाया था, इसलिए बर्ड ने जॉन को thank you बोला। <clears throat> अब कुछ स्पेलिंग्स हैं। Complete these word of the story with appropriate vowels. Vowels की हेल्प से ये अपन को कंप्लीट कर देने हैं। तो जैसे सबसे पहले इसको अपन को डायग्रामेटिकली देखना है, ये क्या है, फेंस है, है ना। जैसे अपन ने इस वाली स्टोरी में पढ़ा था ना कि उस ट्री की एक ब्रांच फेंस तक आ रही थी, तो फेंस की स्पेलिंग होती है F E N C E. तो यहाँ पे ई और सी दो लेटर मिसिंग है, तो एफ के बाद हम ई लिखेंगे, फिर सी लिखेंगे और एफ एन ई तो दिया हुआ ही है, तो फेंस की स्पेलिंग हो जाएगी एफ ई एन सी ई। उसके बाद ये वाली जो है वो इससे बनेगा। देखो ये लकड़ रस्सी का फंदा है जिसको अपन ने नूज पढ़ा है, N double O S E. तो एन और एस तो दे रखा है, तो ओ ओ और ई आ जाएगा। फिल इन the blanks में मिसिंग लेटर आ जाएंगे, एन के बाद ओ ओ, फिर एस गिवन है और ई आ जाएगा लास्ट में, तो नूज आ गया। तो जो रोप का जो नूज है वो जो उन्हें बना रहा था ना, बांध रहा था, जिससे उसने लास्ट में सेवेज वॉल्फ को हंग भी कर दिया था, ठीक है। फिर इसके बाद देखो ये बी, फिर ब्लैंक, फिर डबल टी, फिर ब्लैंक, फिर ई, तो इससे तो हमें एक ही वर्ड याद में आता है, no battle is won without courage, यानी कि battle, B A double T L E, battle यानी कि लड़ाई, कोई भी लड़ाई बिना करेज के नहीं जीती जा सकती है, बैटल यानी कि लड़ाई, तो B A double T L E, ठीक है। <clears throat> फिर इसके बाद आता है अपना S blank G blank T, तो इसमें तो साइट आएगा, S I G H T है ना, साइट था ना। Suddenly a tiny bird caught his sight, एक टाइनी लिटिल ब्यूटीफुल बर्ड पर उसकी नज़र गई, तो S I G H T caught his sight, तो साइट का मतलब हो गया उसकी नज़र, ठीक है। तो उसकी नज़र किस पे गई थी, एक छोटे से बर्ड पे। वैसे ये जो स्पेलिंग्स अपन लिख रहे हैं उसमें एक प्रॉब्लम है, क्योंकि यहाँ पे दिया हुआ है complete the word of the story with appropriate vowels, लेकिन जैसे हमने यहाँ देखा था तो इसमें ई के बाद एक सी आया था, तो क्वेश्चन में थोड़ी एरर है यहाँ पे। जैसे है noose N double O S E, ये तो चल जाएगा क्योंकि इसमें ओ और ई दोनों वोवेल हैं। B A double T L E, A चल गया पर एल कॉन्सोनेंट है, ठीक है, पर स्पेलिंग फुल स्पेलिंग कंप्लीट करने के लिए करना पड़ेगा। S I G H T में एच वोवेल नहीं है, कंप्लीट करने के लिए करना पड़ेगा। तो अप्रोप्रिएट लेटर्स लिख लेते हैं यहाँ पर, ये वोवेल थोड़ा सा यहाँ पे मुझे लगता है मिसप्रिंट है। फिर सेवेज आ जाएगा यहाँ पे, सेवेज वोल्फ मैंने बताया आपको, सेवेज, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अंडरलाइन यानी कि मिसिंग कौन कौन था, ए ए ई, तो ये तो वोवेल्स ही हैं, यहाँ कोई बड़ा इशू नहीं है, ठीक है। वोवेल्स क्या क्या होते हैं आपको पता होना चाहिए, ए ई आई ओ यू, ये वोवेल्स हैं, और बाकी जितने नाइन ट्वेंटी वन बचे वो सभी कॉन्सोनेंट्स हैं। ट्वेंटी सिक्स लेटर्स होते हैं ना इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स में, ठीक है। अब वोकेबलरी टाइम और देख लेते हैं। नूज, नूज किसको बोलते हैं, अ लूप विद नोट, एक ऐसा लूप जिसमें कि नोट यानी कि गांठ बंधी हुई हो, उसे बोलते हैं नूज।
फिर आता है सेवेज। सेवेज हो गया ना जंगली, यानी कि जो कि वाइल्ड हो, वाइल्ड भी होता है जंगली और सेवेज भी होता है जंगली। फिर करेज, करेज का मतलब होता है हिम्मत दिखाना, यानी कि टू बी ब्रेव, बहादुरी दिखाना, ठीक है, टू बी ब्रेव। फेंस क्या होता है? फेंस जो दीवार होती है ना, चार दीवारी, जो एक जगह को या कोई भी, जैसे मान लो अपन का ये घर है तो अपन बाहर बाउंड्री करवा देते हैं जो रोड से हमारे घर को अलग करता है, या दो अलग-अलग लोगों के घर हैं तो बीच में दोनों की एक बाउंड्री होती है, तो वो जो बाउंड्री होती है ना उसी को फेंसिंग करते हैं, वो लिमिटेशन को बताता है। तो फेंसिंग भी हाउस की एक लिमिटेशन को बताता है कि इसके इधर और उधर लैंड अलग-अलग लोगों की है। तो फेंस क्या करता है? Something that divides the land. Meadow क्या है? मैंने आपको बताया ग्रास के जो फील्ड हैं वो मेडो है। चर्पिंग क्या है? Sound of birds. सेवेज क्या है? वाइल्ड। और करेज क्या है? टू बी ब्रेव। और नूज क्या है? अ लूप विद not. ठीक है, तो इस तरीके से चैप्टर नंबर वन की बेसिक नॉलेज हमने ले ली है। Thank you.